नमस्कार दोस्तों, study with Pawan pradeep में आप सब लोगों का स्वागत है। दोस्तों आज चर्चा की जाएगी कक्षा छः hamara atit bhag-1 के पाठ नंबर तीन अध्याय तीन जो प्रारंभिक नगर पाठ का नाम है, उस पर हम पहले चर्चा कर चुके हैं उसके कुछ भाग पर, और कुछ भाग पर आज चर्चा की जाएगी। इससे पहले मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा कि हमारे इस यूट्यूब चैनल के माध्यम से प्रतिदिन कक्षा छः सात आठ नौ एन सी ई आर टी बेस पर चर्चा की जाती है। आप इन चर्चाओं में सम्मिलित हो सकते हैं और हमारे इस चैनल से जुड़ सकते हैं। हमने चर्चा की थी इसके पहले भाग में कि हड़प्पा, हड़प्पा जो मांटगोमरी जिला पाकिस्तान Punjab में है, जिसकी खोज राम बहादुर दयाराम साहनी ने की थी और 1921 में यह खोज की गई थी। साथ में mohenjoDaro के विषय में हमने देखा था जो लरकाना जिला सिंध प्रांत पाकिस्तान में है, राखल दास बनर्जी ने इसकी खोज की थी। साथ में हमने कालीबंगा देखा था, अमलानंद घोष एवं ब्रजलाल वासी ने इसकी खोज की थी। जबकि हमने देखा था कि यहाँ mohenjoDaro से सूती वस्त्र के अवशेष मिले थे, विशाल स्नानागार मिले थे। साथ ही साथ mohenjoDaro को मृतकों का टीला भी कहा जाता है और सिंध का नखलिस्तान भी कहा जाता है। इसी चर्चा में हमने देखा था कि उस समय के लोग किस प्रकार के घरों में रहते थे, कैसे उनके घर बने हुए थे, कैसे नालियों की व्यवस्था थी, ये सब आप भाग एक में इसका देख सकते हैं। आइए आज चर्चा शुरू करते हैं। नगरों में रहने वालों के लिए भोजन, लोग नगरों के अलावा गांव में भी रहते थे। hadappasabhyata में वे अनाज उगाते थे और जानवर पालते थे। आप देख सकते हैं कृषि करते थे एवं पशुपालन दोनों चीज़ किया करते थे। आप देख सकते हैं कि hadappasabhyata के लोग कृषि भी करते थे, अनाज उगाते थे और पशुपालन भी करते थे। किसान और चरवाहे शहरों में रहने वाले शासकों, लेखकों और दस्तकारों को खाने के सामान देते थे। पौधों के अवशेष से पता चलता है कि हड़प्पा में गेहूं, जौ, दालें, मटर, धान, तिल और सरसों उगाते थे। हड़प्पाई लोग क्या-क्या उगाते थे? लगभग जो चीज़ें आज उगाई जाती हैं, गेहूं है, जौ है, दालें हैं, मटर है, धान है, तिल है, सरसों है, ये सब चीज़ें उगाई जाती थी। ज़मीन की जुताई के लिए हल का प्रयोग एक नई बात थी। hadappasabhyata के लोग हल से जुताई करते थे। हड़प्पा काल के हल तो नहीं बच पाए हैं क्योंकि वह प्राय लकड़ी से बनाई जाती थी, लेकिन हल के आकार के खिलौने मिले हैं। इस क्षेत्र में बारिश कम होती थी, इसलिए सिंचाई के, सिंचाई के लिए लोग कुछ तरीके अपनाए होंगे। संभवतः पानी का संचय किया जाता होगा और ज़रूरत पड़ने पर उससे फसलों की सिंचाई की जाती थी। आप देख सकते हैं खिलौना हल है यहाँ पर ये।
जो hadappasabhyata से मिला है, खिलौना हल। उसके बाद हम देखें हड़प्पा के लोग आज की तरह पशुपालन भी करते थे, भैंस, गाय, भेड़ और बकरियाँ पालते थे। मतलब लोग उस समय कृषि करते थे, गेहूँ, धान, जौ, बाजरा ये सब बोते थे, साथ ही साथ पशुपालन करते थे, गाय, भैंस, भेड़, बकरी सब पालते थे। बस्तियों के आसपास तालाब और चारागाह होते थे, लेकिन सूखे महीने में मवेशियों के झुंड को चारा पानी की तलाश में दूर दूर ले जाते थे, ले जाया जाता था। वे बेर जैसे फलों को इकट्ठा करते थे। बेर एक फल होता है, आप लोग अगर पहाड़ों में रहते हैं उत्तराखंड के तो आप लोग जानते होंगे। और उसको इकट्ठा करते थे, मछलियाँ पकड़ते थे, हिरन जैसे जानवरों का भी क्या करते थे, शिकार किया करते थे। गुजरात में हड़प्पा कालीन नगर का सूक्ष्म निरीक्षण। गुजरात से भी कई ऐसे क्षेत्र मिले हैं जो हड़प्पा कालीन स्थल हैं, जो हड़प्पा के समकालीन हैं, हड़प्पा स्थल हैं। आइए चर्चा करते हैं इन पर। कच्छ के इलाके के खादिर बेत के किनारे धोलावीरा नगर बसा है। प्रश्न पूछा जाता है कि धोलावीरा कहाँ है? धोलावीरा गुजरात में है। धोलावीरा की अगर बात करें तो यह कहाँ पर है? यह खातिर बेत के किनारे है। खातिर बेत के किनारे धोलावीरा बसा हुआ है। अगर इसकी हम बात करें तो वहाँ साफ पानी मिलता था और ज़मीन उपजाऊ थी। जो धोलावीरा था यहाँ पर साफ पानी मिलता था और ज़मीन उपजाऊ थी। जहाँ hadappasabhyata के कई नगर दो भागों में विभक्त थे, धोलावीरा तीन भागों में बांटा गया है। हमने अधिकांश जो हड़प्पा कालीन स्थल थे उन्हें दो भागों में देखा था, पूर्वी भाग एवं पश्चिमी भाग। पूर्वी भाग में हमने देखा था राजा शासक वर्ग रहते थे जो किला नुमा बना था, और जबकि पश्चिमी भाग बड़ा क्षेत्र था और यहाँ पर प्रायः जनसामान्य के लोग रहा करते थे। इसके हर हिस्से के चारों ओर पत्थर की ऊंची दीवार बनाई गई है। आप देख सकते हैं धोलावीरा जो है तीन भागों में बटा है और इसके तीनों भागों को दीवार के से घेर करके रखा था। इसके अंदर जाने के लिए बड़े-बड़े प्रवेश द्वार थे। इस नगर में खुला मैदान भी था जहां सार्वजनिक कार्यक्रम किए जाते थे। यहाँ मिले कुछ अवशेष अवशेषों से हड़प्पा लिपि के बड़े-बड़े अक्षरों को पत्थरों में खुदा पाया गया है। इन अभिलेखों को संभवतः लकड़ी में जड़ा गया था। यह एक अनोखा अवशेष है क्योंकि आमतौर पर हड़प्पा के लेख मोहर जैसी छोटी वस्तुओं पर पाए जाते थे। आप देख सकते हैं। उसके बाद गुजरात के खंबात की खाड़ी में मिलने वाली साबरमती की एक उपनदी के किनारे बसा लोथल।
भोगवा नदी के किनारे बसा है। अगर हम देखें तो प्रश्न पूछा जाता है लोथल किस नदी के किनारे है? लोथल भोगवा नदी के किनारे है। लोथल कहाँ है? गुजरात में है बसा है, जहाँ कीमती पत्थर जैसे कच्चा माल आसानी से मिल जाता है। यह पत्थरों, शंकुओं और धातुओं से बनाई गई चीज़ों में महत्वपूर्ण केंद्र था। इस नगर में भंडार गृह भी था। इस भंडार गृह में कई मुहर और मुद्रांकन या मुहरबंदी गीली मिट्टी पर दबाने से बनी उसकी छाप से मिली हैं। आप देख सकते हैं लोथल में एक बंदरगाह भी था। लोथल का बंदरगाह, यह बड़ा तालाब लोथल का बंदरगाह रहा होगा, जहां समुद्र के रास्ते आने वाली नावें रुकती थी। संभवतः यहाँ पर माल चढ़ाई उतारी जाता होगा, मतलब जो भी सामान बाहर से आता होगा या बाहर जाता होगा, यह लोथल के इस बंदरगाह को से जाता होगा, यह इतिहासकारों का मानना है। आइए हम आगे देखते हैं। प्रश्न पूछा जाता है कि निम्न में से बंदरगाह पाया गया है कहाँ पर? लोथल पर। आप देख सकते हैं। इसके बाद यहाँ एक इमारत मिली है जहाँ संभवतः मनके बनाने का काम होता था। पत्थर के टुकड़े, अधबने मनके, मनके बनाने वाले उपकरणों और तैयार मनके भी यहाँ मिले हैं। प्रश्न पूछा जा सकता है कि मनके के कारखाने कहाँ थे? मनके के कारखाने लोथल में थे। मुद्रा, मुहर और मुद्रांकन या मुहरबंदी क्या है, इसके बारे में थोड़ा समझने का प्रयास करेंगे। मुहरों का प्रयोग सामान से भरे उन डिब्बों या थैलों को चिन्हित करने के लिए किया जाता होगा जिन्हें एक जगह से दूसरी जगह भेजा जाता था। थैले को बंद करने के बाद उसके मुहाने पर गीली मिट्टी पोत कर मोहर लगाई जाती थी। मोहर की छाप को मोहरबंदी कहते थे। मोहर जो कट्टा या बोरा था उसके ठीक ऊपर से वह मोहर लगाई जाती थी, क्योंकि उसको अगर कोई खोले तो वह मोहर मिट्टी की लेप वाली होती थी और वह क्या हो सकती थी, उसका जो चित्र था वह पता चल जाता था। अगर कट्टा खुल गया तो उसके मुंह पर इसलिए मोहर लगाई जाती थी। इसी को क्या कहते थे? मोहरबंदी कहते थे। अगर यह छाप टूटी नहीं होती तो थी तो यह साबित होता था कि सामान के साथ कोई छेड़छाड़ नहीं हुई है। अगर इसके साथ अगर यह मोहर टूटी है तो अनुमान लगाया जाता था कि सामान के साथ हो सकता है कुछ छेड़खानी हुई हो। सभ्यता के अंत का रहस्य, hadappasabhyata का अंत कैसे हुआ, इसके विषय में विद्वानों के अनेक मत हैं। किसी ने hadappasabhyata के विनाश का कारण भीषण बाढ़ बताया है तो किसी ने विदेशी आक्रमण को इसका विनाश का कारण बताया है। आइए इसके विषय में चर्चा करते हैं। लगभग उनचालीस सौ साल पहले बड़ा बदलाव देखने को मिलता है। अचानक लोगों ने इस नगरों को नगरों को छोड़ दिया। लेखन, मोहर, बांटों का प्रयोग बंद हो गया। दूर दूर कच्चे माल का आयात काफ़ी कम हो गया। mohenjoDaroSindhuNadikekinare में सड़कों में कचरे के ढेर बने लगे। जल निकास प्रणाली नष्ट हो गई और सड़कों पर झुग्गी नुमा घर बनाए जाने लगे। कुछ समय बाद या नहीं उनचालीस सौ साल पहले क्या हुआ कि यहाँ पर जो व्यवस्था थी वह तहस नहस होने लगी। यह सब क्यों हुआ, आ, इसके विषय में हम जानें कि कुछ विद्वानों का कहना है कि नदियाँ सूख गई थी, अन्य का कहना है कि जंगलों का विनाश हो गया था। इसका कारण यह हो सकता है कि ईंटें पकाने के लिए ईंधन की ज़रूरत पड़ती थी। इसके अलावा मवेशियों के लिए मवेशियों के बड़े बड़े झुंडों के लिए चरागाह और घास मैदान समाप्त हो गए होंगे। कुछ इलाकों में बाढ़ आ गई, लेकिन कारणों से यह स्पष्ट नहीं हो पाता है कि नगरों का अंत कैसे हुआ, क्योंकि बाढ़ और नदियाँ के सूखने का असर कुछ ही इलाकों में हुआ होगा। ऐसा लगता है कि शासकों का नियंत्रण समाप्त हो गया होगा। जो भी हुआ हो, परिवर्तन का असर बिल्कुल साफ दिखाई देता है। आधुनिक पाकिस्तान के सिंध और पंजाब की बस्तियाँ उजड़ गई थी। कई लोग पूर्व और दक्षिण के इलाकों में नई छोटी बस्तियों में जाकर बस गए। इसके लगभग चौदह सौ साल बाद नए नगरों का विकास हुआ। इन नगरों को हम अध्याय पाँच में कक्षा आठ में पढ़ेंगे निश्चित तौर पर। अन्यत्र यहाँ पर कुछ चीज़ें दी गई हैं अपने एटलस में। मिस्र को ढूंढो, नील नदी के आसपास वाले इलाकों को छोड़कर मिस्र का अधिकांश भाग रेगिस्तान है। नील नदी दोस्तों संसार की सबसे बड़ी सबसे लंबी नदी है। संसार की सबसे लंबी नदी नील नदी। लगभग पाँच हजार साल पहले मिस्र के शासन करने वाले राजाओं ने सोना, चांदी, हाथीदांत, लकड़ी और हीरे जवाहरात लाने के लिए अपनी सेनाएँ दूर दूर तक भेजी। इन्होंने बड़े बड़े मकबरे बनवाए जिन्हें पिरामिड के नाम से जाना जाता है। बड़े बड़े जो ये मकबरे बनाए इन्हें क्या कहा जाता है? पिरामिड। प्रश्न पूछा जाता है मिस्र में जो समाधान के लिए शवों को दबाया जाता है उन्हें क्या कहते हैं? पिरामिड कहते हैं। राजाओं के मरने पर उनके शवों को पिरामिडों में दफनाए दफनाकर सुरक्षित रखा जाता था। इन शवों को मम्मी कहा जाता था। प्रश्न पूछा जाता है कि पिरामिडों के अंदर रखे शवों को क्या कहा जाता था? मिस्र में कहा जाता था मम्मी। यह प्रश्न पूछा जाता है कि मम्मी, मिस्र में मम्मी किसे कहा जाता था? मिस्र में मम्मी पिरामिडों के अंदर रखे शवों को कहा जाता था। उनके शवों के साथ अनेक चीज़ें दफनाई जाती थी। इसमें खाद्यान्न, पेय, वस्त्र, गहने, बर्तन, वाद्य यंत्र, हथियार और जानवर शामिल हैं। कभी कभी शव के साथ उनके सेवक और सेविकाओं को भी दफना दिया जाता था। दुनिया के इतिहास में शवों को दफनाने की परंपरा को देखते हुए मिस्र में सबसे ज़्यादा धन दौलत खर्च किया जाता था। आप देख सकते हैं कि शवों को दफनाने में सबसे ज़्यादा अगर खर्च किया जाता था तो वह मिस्र में किया जाता था। दोस्तों, ये था आज कक्षा छः का अध्याय नंबर तीन, जिस पर हमने चर्चा की और आप लोग आशा करता हूँ कि समझ पाए होंगे इसे। अगर समझ पाए हैं तो आप लोग इसे निश्चित तौर पर शेयर करें, अपने अधिक से अधिक मित्रों के साथ शेयर ज़रूर करें। जय हिंद, जय।